प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचनमाला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज प्रभु ने एक और मौका दिया, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। प्रभु के वचन की, वचन को हम कैसे पढ़ें और उससे किस तरह से पवित्र आत्मा का प्रकाश प्राप्त करें, ये विषय हम पिछले दो हफ्तों से देख रहे थे। और जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ कोई एटम बम बनाने जैसी कोई कठिन बात नहीं हो रही है। प्रभु ने अपना वचन इस तरह से दिया है अपने बच्चों को कि वो उनकी भाषा में है, और प्रभु के वचन में जो बातें कही गई हैं उनमें से पंचानवे प्रतिशत पोर्शन हम में से हर व्यक्ति बड़े आराम से समझ सकता है। यदि पहली रीडिंग में समझ में नहीं आया तो उसको दोबारा पढ़ें, तीसरी बार पढ़ें, वो समझ में आ जाएगा। इन सब चीजों को मैं खाने से तुलना करके आपको बताना चाहता हूं। मान के चलिए कि आप सर्वोत्तम खीर पी रहे हैं और किसी की गलती से उस खीर के अंदर मान के चलिए कि एक एक रुपए का सिक्का गिर गया है, वो आपके मुंह में आ जाता है, अटक जाता है, आप उसको थूक देते हैं, उसके साथ-साथ खीर पीना बंद नहीं करते। इसी तरह से प्रभु के वचन में यदि पांच प्रतिशत चीजें हमको समझ में नहीं आती हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि बाकी पिचानवे प्रतिशत को हम फेंक दें। जिस तरह से हम एक खीर के अंदर कोई चीज पड़ी हुई है, अच्छी चीजों की बात कर रहा हूं, कॉकरोच की बात नहीं कर रहा, खीर के अंदर कोई चीज पड़ी हुई है तो उसके कारण हम पूरे खीर को त्याग नहीं देते।
उसी तरह से प्रभु के वचन को जब हम पढ़ते हैं तब उसमें यदि पाँच प्रतिशत बातें समझ में नहीं आती हैं तो उसका मतलब ये नहीं है कि बाकी पिचानवे को हम इग्नोर करें। और यदि ऐसा करेंगे तो वो हमारे ही आत्मिक जीवन को नुकसान करेगा। ये हो गई पहली बात। दूसरी बात, लोगों के बीच में जो गलतफहमी है कि बाइबल स्कूल जाना पड़ेगा, कमेंट्री होनी चाहिए पड़ेगी, जैसा मैंने आपको याद दिलाया कि प्रभु का वचन प्रभु ने ऐसी भाषा में लिखवाया है जो आम जनता की भाषा है। जिस समय खासकर नया नियम जब यूनानी भाषा में लिखा गया था, तब कई प्रकार की यूनानी भाषाएँ थीं, अति साहित्यिक यूनानी भाषाएँ भी थीं। प्रभु ने क्यों अति साहित्यिक यूनानी भाषा का उपयोग क्यों नहीं किया? नया नियम क्यों आम आदमी की भाषा में लिखा गया? इसलिए लिखा गया कि प्रभु चाहते हैं कि हर व्यक्ति, इवन आम आदमी, प्रभु के वचन को पढ़े और उसको समझे। बस जरूरत सिर्फ इस बात की है कि हम जब प्रभु के वचन को पढ़ें तब समर्पण के साथ पढ़ें। इतनी बातें तो मैंने पिछले हफ्तों में जो कही थी उसका सारांश दिया। प्रभु के वचन को जब हम पढ़ते हैं तब अक्सर उल्टी सीधी व्याख्या की इच्छा जरूर होती है, और खासकर ब्रदरन कम्युनिटी में कुछ समय से उल्टी सीधी व्याख्या का बड़ा प्रचलन हो गया है। इसका इतिहास मैं आपको बाद में बताऊँगा, लेकिन इस तरह की जो औंधी व्याख्या है उसका एक उदाहरण मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। मत्ती के शुभ संदेश 21वें अध्याय के पहले पद से हम इस तरह पढ़ते हैं। मत्ती 21 पहले अध्याय से, जब वे यरूशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड़ पर बेतफगे के पास आए तो यीशु ने दो चेलों को यह कहकर भेजा कि सामने के गाँव में जाओ और वहाँ पहुँचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा, उन्हें खोलकर मेरे पास लाओ। सातवें पद में हम देखते हैं, और गधी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और प्रभु उस गधी पर बैठ गए। ये एक ऐसी घटना है जो हम सब जानते हैं। पिछले दिनों मैं एक संदेश सुन रहा था तो उस भाई ने कहा कि इस संदेश की व्याख्या प्रेरितों के काम दूसरे अध्याय के बयालीसवें पद में हमको मिलती है। प्रेरितों दो के बयालीस में हम पढ़ते हैं, वे प्रेरितों से शिक्षा पाने और संगति रखने, रोटी तोड़ने और प्रार्थना में लौलीन रहे। तो उस भाई ने कहा कि गधे के चार पैर होते हैं और गधे के जो चार पैर है वो नंबर वन प्रेरितों की शिक्षा, नंबर टू टू संगति, नंबर थ्री रोटी तोड़ना और नंबर चार ये प्रार्थना को प्रदर्शित करता है। मैंने उसे सुनकर सर पीट लिया, क्योंकि वो वक्ता प्रभु के वचन का अध्ययन करने और प्रभु के वचन का असली मतलब बताने के बदले वो अपनी कल्पना की उड़ान भर रहा है और कल्पना की उड़ान में उसने गधे के चार पैरों को मतलब दे दिया है। सवाल यह है कि गधे के चार पैर के सिर्फ चार पैर तो होते नहीं हैं, उसकी दुम भी होती है, उसका सर भी होता है, उसको आपने क्यों, उसकी उपेक्षा क्यों कर दी? खासकर सर की उपेक्षा आप कैसे कर सकते हैं? तो इस तरह की जो उल्टी सीधी व्याख्या है, इसका ट्रेंड इस समय ब्रदरन असेंबलीज में बढ़ रहा है। इसका कारण क्या है ये भी मैं बता दूँ। कारण यह है कि प्रभु के वचन का खरा खरा अध्ययन करना थोड़ा सा श्रम का काम है। प्रभु के वचन को लेना होगा, उसको ध्यान से पढ़ना होगा, उसमें से जो प्रकाश मिलता है वो प्रकाश नोट करना होगा और इस तरह से प्रभु के वचन को लगातार पढ़ने के द्वारा प्रभु के वचन से हमको जो प्रकाश मिलता है उस प्रकाश को लेकर उसके आधार पर प्रभु के वचन की व्याख्या करने में थोड़ा सा श्रम लगता है। श्रम क्या, एक डायरी और एक पेन की बात है और समर्पण की बात है, लेकिन हम में से कई लोग ऐसे हैं जिनके पास प्रभु के लिए और प्रभु के वचन के लिए इतना भी करने के लिए समय नहीं है। हमको हर हर चीज इंस्टेंट चाहिए। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आत्मिक जीवन में इंस्टेंट कोई बात नहीं होती है। आत्मिक जीवन में सिर्फ उद्धार इंस्टेंट मिलता है। जिस क्षण हम प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण करते हैं, उसी क्षण, तत्क्षण हमको उद्धार मिल जाता है और उस उद्धार के साथ साथ प्रभु के द्वारा दिए गए बाकी सारी चीजें मिल जाती हैं। लेकिन हमको क्षण भर में उद्धार देने के लिए प्रभु यीशु को संसार में आके साढ़े तैंतीस साल दास का रूप धारण करके जीवन बिताकर सूली पर अत्याधिक पीड़ा सहनी पड़ी थी। इसलिए उद्धार हमको क्षण भर में दे दिया जाता है, लेकिन उद्धार का जो कार्य है वो क्षण भर में पूरा नहीं हुआ। लेकिन हम में से कई लोगों को इंस्टेंट की आदत पड़ गई है और हमें परमेश्वर के वचन की व्याख्या भी इंस्टेंट करने की आदत धीरे धीरे बढ़ रही है, जिसके कारण गधे की टांगों को प्रेरितों की शिक्षा, संगति, रोटी तोड़ना और प्रार्थना जैसी वाहियात इंटरप्रिटेशन के द्वारा जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं उनको गधा बना रहे हैं। और जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं उनमें से कई लोग कहते हैं, अरे बाप रे, क्या डीप थॉट्स हैं। मतलब आपको उल्लू बना रहे हैं, आपको गधा बना रहे हैं, आपको लग रहा है कि बड़ी गंभीर बातें हैं, जिसका मतलब है कि हम पहले से मूर्ख हैं जो प्रभु के वचन को नहीं समझते हैं। यह ट्रेंड मंडलियों में बढ़ रहा है और मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, यह ट्रेंड, इसको कहते हैं अन्य अर्थ व्याख्या। प्रभु के वचन का जो असली अर्थ है उस अर्थ को प्रभु की मंडली के सामने रखने के बदले इधर उधर से उल्टा सीधा कोई मतलब ढूंढ ढांड के वास्तविक अर्थ परमेश्वर की मंडली के सामने रखने के बदले उल्टे सीधे अर्थ, अन्य अर्थ लोगों के सामने रख रहे हैं। ये अन्य अर्थ व्याख्या हमारे बीच में बहुत बढ़ रही है और इस पर नियंत्रण बहुत जरूरी है, क्योंकि ये विश्वासियों को उनके आत्मिक जीवन में प्रोत्साहित करने के बदले विश्वासियों को व्यर्थ चीजों के पीछे जाने में मदद करती है। ये जो घटना हुई है, प्रभु गधे के ऊपर प्रभु ने यात्रा की, इसकी व्याख्या प्रभु के वचन में ही दिया हुआ है और हम प्रभु के वचन में जो व्याख्या दी गई है उसकी उपेक्षा करके लोगों को गधा बना रहे हैं। इसी आ, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, एक मिनट, आ, एक रेफरेंस मेरे हाथ से छूट गया था। यूहन्ना बारहवां अध्याय चौदह पद से जरा देखें, मैं यूहन्ना लिखना भूल गया था। यूहन्ना बारहवां अध्याय चौदहवें पद से हम जब पढ़ते हैं तब इस घटना की व्याख्या वहां दी हुई है। वहां लिखा हुआ है, जब यीशु को एक गधे का बच्चा मिला तो उस पर बैठा जैसा लिखा है, हे सियोन की बेटी मत डरो, तेरा राजा गधे के बच्चे पर चढ़ा हुआ आता है। उसके चेले ये बातें पहले ना समझते थे, पर यीशु की महिमा प्रकट की, प्रकट हुई तो उनको स्मरण आया कि ये बातें प्रभु के विषय में लिखी हुई थी। और लोगों ने एग्जैक्टली इसी प्रकार व्यवहार किया, मतलब प्रभु का स्वागत किया था। यू हाँ, थैंक यू ब्रदर जॉनसन। ये रेफरेंस ब्रदर जॉनसन ने ब्रैकेट में वो कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर दिया है, मैं आपका आभारी हूँ। यूहन्ना आ, जो मैंने आपको बताया, आ, बाप रे, एक, एक रेफरेंस ना लिखो तो कितना गड़बड़ हो जाता है। यूहन्ना बारह चौदह से। तो प्रभु ना केवल एक गधे के ऊपर सवार हुए, प्रभु के वचन में ही उसके बारे में व्याख्या दी हुई है कि ये एक भविष्यवाणी है, और जब वो भविष्यवाणी पूरी होगी तब समझना कि यही वो मसीहा है जो लोगों के लिए आए हैं। तो जब प्रभु के वचन में ही उसकी व्याख्या दी हुई है, इसके बावजूद हम प्रभु के वचन को छोड़कर अन्य अर्थ व्याख्या के पीछे जाते हैं, तो ये हमारे आलसीपन को दिखाता है। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, जिस प्रभु ने अपना जीवन मेरे आपके लिए दिया, उस प्रभु के वचन के अध्ययन की जब बात आती है तो हमसे समर्पण की उम्मीद की जाती है, आलसीपन की नहीं। और इस कारण आज एक बार और मैं सभी से अनुरोध करना चाहता हूँ कि मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के वचन के प्रति समर्पित हो जाइए। अन्य अर्थ व्याख्या के बारे में मैं एक दो चीजें आपको बताना चाहता हूँ। प्रभु का वचन स्पष्टतया जो बोलता है उसकी उपेक्षा करके दिमाग में जो कुछ आ जाता है वो वहाँ पर फिट कर देते हैं। अब इस गधे के बारे में ही मैं एक बात बताता हूँ। मैंने इस तरह के संदेश सुने हैं। किसी प्रचारक से कहा जाता है कि प्रभु के प्रति समर्पण या कमिटमेंट के बारे में एक संदेश दीजिए, तो वो तुरंत इसी पैसेज को, गधे वाले पैसेज को उठा लेता है और कहता है कि उस गधे के समर्पण को देखिए, जरा सा गधा था लेकिन प्रभु को ले जाने के लिए कितना समर्पण उसके जीवन में था, इस कारण हमारे जीवन में भी समर्पण होना चाहिए। मतलब वो सुनने वाले को गधा बना रहे हैं, और हम इसलिए गधे बन जाते हैं या मूर्ख बन जाते हैं क्योंकि हम प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं करते। प्रभु ने गधे की जो सवारी की थी वो एक भविष्यवाणी का पूर्ण होना था जो प्रभु का वचन स्पष्टतया बताता है।
मान लीजिए किसी से कहा जाता है, अन्य अर्थ की मदद से किसी भी घटना को उठा के उसमें कुछ भी आप फिट कर दीजिए। ये प्रभु के वचन की व्याख्या नहीं है, ये प्रभु के वचन का अपमान है। समर्पण के बारे में संदेश देने को बोला तो गधे का समर्पण देखिए। शिष्यत्व के बारे में संदेश दीजिए तो तुरंत गधे को देख लीजिए, प्रभु जहाँ जाना चाहते थे वहाँ गधा चला गया, ऐसा ही शिष्य को होना चाहिए। प्रभु यीशु के लॉर्डशिप के बारे में संदेश दीजिए, ऐसे गधे को देख लीजिए जो प्रभु को, राजाओं के राजा, प्रभुओं के प्रभु को अपने पीठ पर ले जाने को तैयार था। सेपरेशन के बारे में यदि कोई संदेश देने को बोलते हैं, उस गधे को देखिए जिसने प्रभु के लिए अपने आप को अलग कर दिया। आत्मिक वरदान, वरदानों के बारे में संदेश देने को तो बोला जाता है तो गधे को देखिए जिसका वरदान यह है कि वो वज़न उठा सकता है और वो प्रभु को लेकर गया। परमेश्वर की इच्छा क्या है, will of God के बारे में संदेश दीजिए। एक गधे को देखिए जिसने उसके जीवन में परमेश्वर की इच्छा क्या है ये जानने के लिए वेट करता रहा और जब पता चला कि ये है प्रभु की इच्छा तो उसने किया। ओबीडियंस, आज्ञाकारिता के बारे में संदेश देने को बोलते हैं। एक गधे को देख लीजिए जो प्रभु के प्रति आज्ञाकारी था। इस तरह से किसी भी विषय को कहीं भी फिट किया जा सकता है। मैं सभी भाइयों और बहनों को याद दिलाना चाहता हूँ कि प्रभु के वचन का मतलब खरा खरा पढ़ें, खरा खरा व्याख्यान करें, व्याख्या करें और खरे तरीके से अपनी डायरी में नोट करें और खरे तरीके से सिखाएँ। मन माना एक गधे को पचास विषयों में फिट करके जनता को मूर्ख बना रहे हैं। ये ट्रेंड हमारे बीच में तभी खत्म होगा जब मैं और आप प्रभु के वचन का अध्ययन करेंगे, जब प्रभु के वचन का मतलब जानेंगे, तब इस तरह के संदेश बंद हो जाएँगे और प्रभु के नाम का अपमान। सी, प्रभु के वचन की गलत व्याख्या प्रभु के वचन का अपमान है, इस तरह का अपमान समाप्त हो जाएगा। इतना कहने के बाद कई प्रश्न जो मेरे पास आते रहते हैं, उनमें से कुछ प्रश्नों का जवाब आज आपके सामने रखना चाहता हूँ, क्योंकि जब भी मैं कहता हूँ कि विश्वासी लोग प्रभु के वचन का अध्ययन करें तो कुछ ना कुछ प्रश्न आ ही जाते हैं, जिनमें से कुछ प्रश्न बहुत ही सिंसियर या खराई से लोग पूछते हैं। कुछ प्रश्न बस अपनी लापरवाही को छुपाने के लिए पूछे जाते हैं।
इन सभी प्रश्नों का जवाब देना ज़रूरी है, जिससे कि हम में से हर व्यक्ति समझ सके कि मेरे आपके मन में प्रभु के वचन के अध्ययन संबंधित जो प्रश्न हैं, वो वाकई में अज्ञान के कारण है या लापरवाही के कारण है। लापरवाही के कारण है तो हम लापरवाही छोड़ दें, अज्ञान के कारण है तो उत्तर को सुनकर आ, समझ लीजिए। पहला प्रश्न है, मैंने आज तक इस तरह से प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं किया है, इसलिए इस बात की क्या गारंटी है कि मैं सफल हो जाऊँगा? बहुत देखने में बड़ा अच्छा प्रश्न लगता है, कहीं मैं फेल तो नहीं हो जाऊँगा। मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, हमारे जीवन में हजारों बातें हैं जो हम पहली बार करते हैं। जब स्कूल भेजा जाता है तो आ आई ई से लेकर हर चीज पहली बार करते हैं। जब शब्द सिखाए जाते हैं पहली बार सीखते हैं। ग्रामर सिखाया जाता है पहली बार सीखते हैं। विज्ञान, इतिहास, भूगोल जब सिखाया जाता है पहली बार सिखाया जाता है, तो हम पहली बार सीखते हैं। लेकिन यहाँ कहीं हम ये नहीं कहते कि नहीं नहीं मैंने इसके पहले नहीं किया है, मैं असफल तो नहीं हो जाऊँ। यहाँ पर जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मेरा अनुमान है कि इनमें से ज्यादातर लोग साइकिल चला लेते हैं। साइकिल चलाने के लिए हम कभी ये नहीं कहते कि मैंने इसके पहले नहीं चलाया, कहीं गिर तो नहीं पड़ूँगा। ये कह के कितने लोग हैं जो साइकिल जिंदगी भर साइकिल से बचते हैं? शायद ही कोई। बच्चा जब खड़ा होने की कोशिश करता है और कई बार गिर जाता है तो बच्चा फिर जिंदगी भर ये नहीं सोचता कि मैंने इसकी कोशिश नहीं की इसलिए गिर पड़ा और आगे भी गिर पड़ूँगा इसलिए मैं नहीं चलूँगा। जी नहीं, मनुष्यों के अंदर प्रभु ने इस तरह का एक स्वभाव दिया है कि जिस कार्य को वो करना चाहता है उसमें असफल हो जाए तो दोबारा तीसरी बार, चौथी बार कोशिश करता है। तो सिर्फ प्रभु के वचन के बारे में ही ये डर क्यों कि मैंने इसके पहले कभी नहीं किया, कहीं मैं असफल तो ना हो जाऊँ, कहीं ये अपने लेजीनेस, लापरवाही और काम चोरी को छुपाने के लिए तो एक बहाना तो नहीं है।
हम अपने आप से पूछें। और यदि आपको लगता है नहीं नहीं बहाना नहीं है, ये मेरा एक वास्तविक जेन्युइन प्रश्न है, तो उसका उत्तर यह है, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, किसी भी नई चीज को जब हम सीखने की कोशिश करते हैं, आजमाने की कोशिश करते हैं, तो कुछ में असफलता तो होती ही है, लेकिन असफलता जीवन में कभी हमको पीछे हटने नहीं देती है। इस मामले में भी यदि पहली बार आप सफल नहीं हो जाएँ तो पीछे हटने की जरूरत नहीं है। नियमित रूप से कोशिश कीजिए, सफलता जरूर आपको मिलेगी। इतना ही नहीं, कई बार जब हम कोई काम करना चाहते हैं और एग्जैक्टली सही दिशा नहीं मिल रही, हम क्या करते हैं? दूसरों से मदद मांगते हैं। इस मामले में भी आपकी मदद के लिए बहुत सारे लोग तैयार हैं, वे आपकी मदद करेंगे, मांग के तो देखिए। मैं अड़सठ साल का हूं, इतनी उम्र होने के बाद भी जब कोई नया काम करता हूं तो मुझे इवन अपने से उम्र में छोटों से पूछने में कोई परेशानी नहीं होती है। जो फास्ट फूड वगैरह है और तेजी से जो खाने बनाए जा सकते हैं, उनके बारे में मैं अपनी बच्चियों से पूछता हूं। और उसी तरह से जब अन्य चीजें जैसे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग है या साइंटिफिक बातें हैं, इनकी बातें आती हैं तो मैं अपने बच्चों से पूछता हूं जो इन विषयों में एक्सपर्ट है। बच्चे बच्ची दोनों उसमें इंक्लूडेड हैं। तो इसलिए नंबर वन, दोबारा कोशिश कीजिए। नंबर दो, मदद देने के लिए बहुत लोग तैयार हैं, उनसे पूछिए। दूसरा प्रश्न, मैं स्वयं बाइबल का अध्ययन करने से हिचकिचाता हूं, कहीं ऐसा ना हो कि स्वयं बाइबल अध्ययन करने में मुझे बहुत सफलता मिल जाए और मेरा दिल कहीं घमंड से ना भर जाए। बहुत दूर की कौड़ी लाए हैं, कहीं मेरा दिमाग घमंड से ना भर जाए। हम में से हर व्यक्ति जीवन में पचास काम करता है जिसमें सफलता मिलती है। स्कूल में एग्जाम देते हैं, कॉलेज में एग्जाम देते हैं, डिपार्टमेंटल एग्जाम देते हैं, ड्राइविंग सीखते हैं और अपनी इच्छा की कोई वस्तु बहुत इच्छा के साथ खरीदते हैं। जब इनमें सफलता मिलती है तो वहाँ क्यों नहीं घमंड के बारे में फिक्र करते? खासकर स्कूल, कॉलेज, ऑफिस वगैरह में जब प्रमोशन मिलता है तो वो तो ऐसी चीजें हैं जो हमको बहुत खुशी देती हैं। तब आप क्यों नहीं फिक्र करते कि मेरा दिल घमंड से ना भर जाए? जो लोग इस तरह की बातें करते हैं कि मैं प्रभु के वचन का अध्ययन करूँगा और यदि प्रभु का वचन मुझे समझ में आने लगे, आत्म स्वयं स्टडी से, तो कहीं मेरा दिल घमंड से ना भर जाए। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, ये सिर्फ एक बहाना है। जीवन में पचासों बातें हैं जो हमको घमंड से भर सकती हैं, लेकिन इन चीजों को करने से हम बिल्कुल हिचकिचाते नहीं हैं। तो प्रभु के वचन में ही ये घमंड आदि की फिक्र क्यों? ये एक वास्तविक शिकायत नहीं है। प्रभु के वचन के अध्ययन से बचने के लिए महज एक बहाना है। बहाने छोड़िए, याद रखें, कल हम जब प्रभु के न्याय आसन के सिंहा, न्याय सिंहासन के सामने या न्याय आसन के सामने खड़े होंगे और जब हमारे जीवन का हिसाब वहाँ पर खोला जाएगा, तब हमको लगेगा, अरे थोड़ा सा और कर लेना चाहिए था, दो लोगों से और प्रभु का वचन शेयर करना चाहिए था। मंडली में जब मुझे संदेश देने का अवसर मिला तो मुझे कुछ और अच्छी तरह से अध्ययन कर लेना चाहिए था। प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए मेरे पास पचास अवसर थे, मैंने सारे अवसर गंवा दिए। मुझे थोड़ा और प्रभु के वचन में जीवन बिताना चाहिए था, लेकिन तब अफसोस करने से कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि ये जीवन हमको दोबारा नहीं मिलेगा। इसलिए मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, इस तरह की बहानेबाजी के द्वारा प्रभु के वचन के स्वयं अध्ययन से, आत्म अध्ययन से दूर ना रहें। हम अपने जीवन में इस तरह के बहानों का उपयोग नहीं करते हैं। प्रभु के वचन के बारे में भी इस तरह के बहानों का उपयोग ना करें। तीसरा प्रश्न है कि मेरे चर्च में इस तरह के कई लोग हैं जो प्रभु के वचन के मामले में मुझसे अच्छे विद्यार्थी हैं या प्रभु के वचन के मामले में मुझसे अच्छे टीचर्स हैं, इस कारण मैं अध्ययन से हिचकता हूँ। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि हमारी मंडली में और हमारे आसपास इस तरह के हजारों लोग हैं जो हर चीज हमसे अच्छी तरह से कर लेते हैं।
हमसे अच्छा खाना बना लेते हैं, हमसे अच्छी भाषा है, हमसे अच्छा लिख लेते हैं, हर चीज हमसे अच्छा कर लेते हैं, हमसे ज्यादा अच्छी ड्राइविंग करते हैं। लेकिन इसके कारण हम ड्राइविंग तो रोक नहीं देते, ड्राइविंग छोड़ते नहीं हैं, खाना बनाना तो बंद नहीं कर देते। हम जीवन में कोई भी काम इस कारण बंद नहीं कर देते कि हमारे चर्च में या हमारे परिवार में या मैं जिस दफ्तर में काम करता हूँ वहाँ कोई तो भी है जो मुझसे ज्यादा अच्छी तरह से वो कार्य करता है। खासकर खाना बनाने के बारे में मैं याद दिलाता हूँ कि ऐसी बहुत सारी स्त्रियाँ और ऐसे बहुत सारे पुरुष हैं जो गजब का खाना बनाते हैं और वो खाना बना के परोसते हैं तो लोग उंगलियाँ चाट चाट कर खाते हैं। लेकिन उसका मतलब ये थोड़ी है कि जिन जिन को खाना बनाना है वो सब खाना बनाना बंद कर दें। कोई करता है क्या? मेरा पड़ोसी या मेरी पड़ोसिन अच्छा भोजन बनाते हैं, मुझसे अच्छा बनाते हैं, इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम अपने घर में भोजन बनाना बंद कर दें। तो इसलिए ये जो प्रश्न है कि मुझसे बहुत अच्छे बाइबल विद्यार्थी चर्च में हैं, इसलिए मैं क्यों अध्ययन करूँ, ये सिर्फ एक बहाना है। या मुझसे अच्छे बाइबल टीचर्स हैं। देखिए, व्यक्तिगत बाइबल अध्ययन का लक्ष्य, प्रथम लक्ष्य आपको बाइबल टीचर बनाना नहीं है, और इस कारण मुझसे अच्छे बाइबल टीचर हैं इसलिए मैं क्यों अध्ययन करूँ, ये भी सिर्फ एक बहाना है। व्यक्तिगत बाइबल अध्ययन का लक्ष्य है कि आप प्रभु के वचन को समझें, और जब आप प्रभु के वचन को समझें तब पवित्र आत्मा के प्रकाश के द्वारा आप अपने जीवन में आगे बढ़ें। क्योंकि हर एक मसीही एक शिशु के रूप में जन्म लेता है, धीरे-धीरे वो बालक बनता है और उसके बाद वो प्रौढ़ हो जाता है। ये बातें प्रभु के वचन में कई जगह कही गई हैं। जैसे पहला कुरिन्थियों पाँचवें अध्याय का आखिरी हिस्सा, आई एम सॉरी, पहला कुरिन्थियों दूसरे अध्याय का आखिरी हिस्सा और तीसरा अध्याय, इब्रानियों की पत्री पांचवा अध्याय आखिरी हिस्सा और छठा अध्याय। उसके अलावा भी और कई जगह ये बातें कही गई हैं। नए जन्मे हुए बच्चों के समान परमेश्वर के वचन के निर्मल आत्मिक दूध की कामना करो। जब हम आत्मिक जीवन में शैशव अवस्था में हैं, तो मैं ये बात आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि प्रभु का वचन जब हम व्यक्तिगत अध्ययन करते हैं तब वो बाइबल टीचर बनने के लिए नहीं है। मेरे आत्मिक जीवन में पहले मुझे दूध मिले, जब मैं थोड़ा और बढ़ जाता हूँ तो और ठोस भोजन मिले, और कुछ और बढ़ जाता हूँ तो उससे भी अच्छा भोजन मिले। ये है व्यक्तिगत बाइबल अध्ययन का लक्ष्य। हाँ, यदि प्रभु ने किसी व्यक्ति को बाइबल टीचर बनाया है तो उसको टीचिंग करने दीजिए, आप काहे को परेशान होते हैं? इसका आपके आत्मिक जीवन से क्या संबंध है? वो अच्छा बाइबल टीचर है, बहुत अच्छी बात है, उसको सिखाने दीजिए, आप भी उसका आनंद लीजिए। लेकिन जस्ट बिकॉज वो अच्छा बाइबल टीचर, आप क्यों अपना व्यक्तिगत बाइबल अध्ययन बंद करते हैं? इसमें क्या तर्क है? इसके पीछे क्या कारण है? कोई कारण नहीं। कारण सिर्फ इतना है कि हम प्रभु के वचन का अध्ययन नहीं करना चाहते और उसके लिए बहाना बना रहे हैं। इस दुनिया में हर फील्ड में हमसे अच्छे लोग मिल जाएँगे, लेकिन उसके कारण हम में से कोई भी व्यक्ति अपने कार्यों को बंद नहीं करता है, बोरिया बिस्तरा बंद करके घर नहीं चला जाता। Bible Study के बारे में भी ऐसा ही है। अगला प्रश्न है, मुझे नहीं मालूम कि मैं, मैं कहाँ से आरंभ करूँ। ये एक जेन्युइन, ये एक सही प्रश्न है, क्योंकि किसी भी चीज को जब हम आरंभ करते हैं तो कहाँ से आरंभ करना है ये अपने आप में एक आ, प्रश्न है। उसके लिए मेरा सुझाव है मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के वचन से सबसे पहले तो सरल सरल विषयों को चुन लीजिए, जैसे उद्धार है। उद्धार संबंधित जो भी पद आपको मिलते हैं उनको कलेक्ट करके उनका अध्ययन कीजिए। उसी तरह से प्रभु के वचन में वे पुस्त-, वे पुस्तकें जो सरलता से पढ़ी जा सकती हैं, जैसे गलातियों की पत्री। गलातियों की पत्री को 30 मिनट से कम समय में पूरा पढ़ा जा सकता है। उसी तरह से पतरस, थिस्सलुनीकियों, तीमुथियुस, यूहन्ना की पत्रियाँ, यहूदा की पत्री, इनको क्विकली पढ़ा जा सकता है। तो इनमें से किसी एक छोटी सी पुस्तक को ढूंढ लीजिए, उसको बार-बार पढ़िए। इवन यहूदा की पत्री को उठा लीजिए, उसमें सिर्फ 25 पद हैं, उसको एक चार बार पढ़ेंगे तो अचानक आपको लगेगा कि बाप रे, इस पत्री में जो पवित्र आत्मा ने कहा है उसका आउटलाइन मेरे दिमाग में आ रहा है। पहले तीन पद में ये कहा गया है, अगले तीन पद में ये कहा गया है, अगले तीन पद में ये कहा गया है।
तो यदि आपको नहीं मालूम कि कहाँ से स्टार्ट करना है तो उसके बारे में ये एक जेन्युइन प्रश्न है। हम में से कई लोगों के समस्या होती है। कुछ सरल विषय चुन लीजिए और उन विषयों का अध्ययन कीजिए। उसके अलावा प्रभु के वचन से कुछ ऐसी पत्रियाँ चुन लीजिए जो काफी छोटी हैं, जिनको आप एक बार में पढ़ के खत्म कर सकते हैं। यहूदा की पत्री को तो आप 30 मिनट में कम से कम छह सात बार पढ़ सकते हैं। पढ़िए, आपको जीवन देने वाली बात हो रही है। जब हम 50 बातों के लिए समय देते हैं तो प्रभु के वचन के लिए समय क्यों ना दें? और फिर जब आप इस तरह से उसको बार-बार पढ़ते हैं तब उसमें से जो प्रकाश आएगा उसको नोट करते चले जाएँगे। तो ये आरंभ का जो ये प्रकाश है वो आपको आगे बढ़ने के लिए दिशा देगा। आजकल तो अपन सब लोग शहरों में रहते हैं, इस कारण मैं जो बता रहा हूं ये आजकल हम देखते नहीं हैं, लेकिन आप समझ सकते हैं। मेरी मां का घर एक बहुत ही ज्यादा बीहड़ गाँव में था या गाँव में है। तीस तीस चालीस चालीस फुट ऊँचे, पचास पचास साठ साठ फुट ऊँचे पेड़, घने पेड़ है, जंगल नुमा जगह है। आज भी ये स्थिति है। तो आज से 45 साल पहले जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, सोचिए क्या स्थिति रही होगी। कुछ साल मैं केरल में जब काम करता था तब अपना वीकेंड माँ के घर में, मामा के घर में बिताता था। आज बहुत पावरफुल टॉर्च उपलब्ध है। उस समय अच्छे पावरफुल टॉर्च आज से 45 साल पहले उपलब्ध नहीं थे, और जो थे वो भी बहुत महँगे पड़ते थे। इन टॉर्च को के साथ मैं अपने वीकेंड में अपने मामा जी के घर चला जाता था, नौकरी करता था। नौकरी के बाद बहुत मुश्किल से बस मिलती थी। उस बस में दो घंटे बैठने के बाद मेन रोड पर छोड़ जाता था, जहाँ से फिर दो किलोमीटर जंगलनुमा फील्ड से होकर घर पहुँचना पड़ता था।
उस समय के जो टॉर्च है उसको आप ऑन कर लीजिए। 45 साल पुराने टॉर्च की बात कर रहा हूँ। ऑन कर लीजिए, 10 फुट से ज्यादा आपको नहीं दिखता, ज्यादा से ज्यादा 10 फुट। और कई बार बस से जब उतरता था तब पता चलता था कि आज थैले में टॉर्च तो डाला ही नहीं। तो वहाँ जस्ट जहाँ उतरते हैं वहाँ एक घर था, वहाँ जाके उनसे मदद मांगते थे तो वो एक मोमबत्ती जलाकर दे देते थे, या नारियल के जो पत्ते होते हैं उनका गट्ठर बना के उसके सिरे पर आग लगा के दे देते थे। ये अपने आप में एक बड़ा अनुभव था। चाहे टॉर्च हो या मोमबत्ती हो या नारियल के जलते हुए पत्ते हो, आप 10 फुट से ज्यादा नहीं देख सकते और आपको चलना है 2 किलोमीटर, और दोनों तरफ पेड़ ऐसे भयंकर खड़े हुए हैं जैसे कि अति विशाल प्रेत खड़े हुए हों, और आवाज भी ऐसी आती है। लेकिन मैंने वहाँ जाना बंद किया क्या? नहीं, इसलिए कि 2 किलोमीटर दिखे या ना दिखे, यदि 10 फुट दिख जाता है और यदि आप 10 फुट आगे चल लेते हैं तो अगला 10 फुट दिखने लगता है। उस घोर अंधकार में एक एक फुट जब हम आगे बढ़ते हैं, वैसे वैसे अगला एक एक फुट दिखता चला जाता है। इसी तरह से प्रभु के वचन का जब हम अध्ययन करते हैं तब कहाँ से स्टार्ट करना है ये शायद हमको ना मालूम पड़े, लेकिन एक बार आप जब स्टार्ट कर देते हैं तो अगला, अगला फुट, अगला फुट, अगला फुट, या कुछ और अध्ययन कर लेते हैं तो अगले 10 फुट, अगले 10 फुट, इस तरह से आपको अपने आप प्रकाश मिलता चला जाता है। और इसलिए यदि आप नहीं जानते कि कहाँ से अध्ययन चालू करना है तो एक सरल सा विषय, एक या दो विषय लेकर उसका अध्ययन कीजिए, एक या दो सरल पत्रियाँ लेकर उसका अध्ययन शुरू कर दीजिए। मैं हमेशा रेकमेंड करूँगा कि गलातियों की पत्री से आरंभ करें, लेकिन गलातियों के अलावा यूहन्ना की पत्रियाँ भी हो सकती है, यहूदा की पत्री भी हो सकती है, पतरस की पत्रियाँ भी हो सकती हैं। इनमें से किसी को लेकर अध्ययन कीजिए और जैसे जैसे शुरू में आप एक फुट आगे बढ़ेंगे अगला फुट नजर आएगा, कुछ समय के बाद 10 फुट आगे बढ़ेंगे तो अगला 10 आपको नजर आ जाएगा। अगला प्रश्न है, अभी मेरे जीवन में अच्छा अवसर नहीं है, मैं एक ऐसे अवसर के इंतजार में हूँ जहाँ मैं अच्छी तरह से प्रभु का वचन पढ़ सकूँ।
ये कुछ लोग गलत फहमी के कारण बोलते हैं, कुछ लोग जानबूझकर प्रभु के वचन को दूर रखने के लिए करते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि जो काम हम करना चाहते हैं उसके लिए कभी अवसर का इंतजार नहीं करते, उसको तो तुरंत करते हैं। प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए क्यों मैं अच्छे अवसर के इंतजार में हूँ, प्रभु के वचन के लिए क्यों इस तरह का बहाना हम बनाते हैं? इवन गैर मसीही लोग जानते हैं कि अवसर की तलाश में रहोगे कभी नहीं मिलेगा, मतलब इस तरह से बहाने के रूप में। मैं जब स्कूल में पढ़ता था तब रास्ते में एक प्याऊ पड़ता था, उस प्याऊ के ऊपर दो लाइन लिखे हुए थे। उसमें पहली लाइन थी, जब तक है जिंदगी फुर्सत न मिलेगी काम से। तो इसलिए यदि आपको लगता है अभी अवसर अच्छे नहीं है, मैं एक अच्छे अवसर के तलाश में हूं, जिंदगी भर वो अवसर नहीं मिलेगा। हम जो भी काम करना चाहते हैं उसको तुरंत करते हैं, उसी तरह से प्रभु के वचन का अध्ययन भी तुरंत शुरू कीजिए, क्योंकि ये देखा गया है कि जो व्यक्ति अवसर का उपयोग, मतलब इंतजार करने के बदले जो उसके सामने आ गया है उसका उसका उपयोग करता है, उसके सामने अवसर ही अवसर ही अवसर आते जाते हैं। मैं इसका एक उदाहरण देना चाहता हूं। आज से लगभग 60 साल पहले एक आदमी ने पहले फोटोकॉपियर मशीन का आविष्कार किया, सबसे पहले फोटोकॉपियर मशीन का आविष्कार किया। उसने उस समय दुनिया की जो सबसे बड़ी कंप्यूटर कंपनी थी आईबीएम, उनको ले जाकर दिया कि आप चाहें तो ये पेटेंट मुझसे खरीद लें। आईबीएम के जो इंजीनियर वगैरह थे उन्होंने देखा इसको, उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, बेकार का बेकार का आविष्कार है। आईबीएम ने उसका तिरस्कार कर दिया। वो आदमी एक और कंपनी के पास गया जो काफी छोटी कंपनी थी। कंपनी के इंजीनियर्स ने जैसे ही ये आविष्कार देखा, वो एकदम से उन्होंने उसको ग्रैब कर लिया। वो कंपनी फोटोकॉपियर मशीन के कारण दुनिया की सबसे बड़ी कंपनीज में एक बन गई। आज भी उसका नाम आप में से कई लोगों को मालूम है, जीरोक्स।
फोटोकॉपी कर लो, उसका पर्यायवाची शब्द बन गया, इसका जीरोक्स करवा लो। जीरोक्स कंपनी के जो इंजीनियर थे, देखते ही उन्होंने पहचाना कि यह अवसर है। तो इस कारण मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि मैं एक और अच्छे समय की तलाश में हूँ। इस तरह से जो बोल के लापरवाही करता है उसके जिंदगी में कभी अच्छा अवसर नहीं आता है, लेकिन जो, जो भी अवसर उसके सामने है उसका उपयोग करता है, वो जिस तरह से जीरोक्स दुनिया की सबसे बड़ी फोटोकॉपी कंपनी बन गया था, उसी तरह से अपने जीवन में, आत्मिक जीवन में वो और अधिक अवसर पाता है। एक और प्रश्न है, हाँ जरूरत हुई तो मैं थोड़ा बहुत समय निकाल सकता हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत समय प्रभु के वचन के अध्ययन के लिए मैं डिवोट करूँ, उसमें क्वालिटी नहीं आ पाएगी। ये जो क्वालिटी टाइम है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी मिथ्या है, एक बहुत बड़ा झूठ है जो मसीही जगत के बाहर से आया है। प्रभु ने मदद की तो हम यहाँ से अगले हफ्ते पिकअप करेंगे, और जहाँ तक मेरा अनुमान है अगले हफ्ते प्रभु के वचन का अध्ययन कैसे करेंगे इसका आखिरी क्लास होगा, जिसके बाद प्रभु ने मदद की तो हम इसी तरह से किसी उपयुक्त विषय को ले लेंगे। लेकिन ये जो क्वालिटी टाइम है इसके बारे में मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि क्वालिटी टाइम जैसी कोई चीज नहीं होती है। हमको जो भी समय हमारे जीवन में उपलब्ध है उसमें क्वालिटी लानी होगी। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ जो सुबह पाँच बजे घर से निकलकर दो दो तीन तीन घंटे ट्रेन से यात्रा करके अपने दफ्तर पहुँचते हैं और शाम को वहाँ से यात्रा करके रात को आठ बजे घर पहुँचते हैं। वे लोग बड़े आराम से ये शिकायत कर सकते हैं, हमारे पास क्वालिटी टाइम नहीं है। लेकिन ऐसे एक शख्स के बारे में बता के मैं समाप्त करना चाहता हूँ। उस व्यक्ति का नाम है केनेथ टेलर। केनेथ टेलर को फाइनली लगा कि मैं बच्चों को समय नहीं दे पा रहा, तो वो जब ट्रेन से यात्रा करता था तो जाते समय और आते समय आसपास के लोगों के साथ बातचीत करने के बदले ताश खेलने में समय वेस्ट करने के बदले उसने प्रभु के वचन को पढ़ना शुरू किया और कुछ पढ़ने के बाद उसको लगा कि मेरे बच्चे इसको समझ नहीं पाएँगे, इसलिए उसने प्रभु के वचन के कई हिस्सों को सरल शब्दों में लिखना शुरू किया। घर आके जब वो बच्चों को पढ़ के सुनाता तो, तो बच्चे उत्साह से भर जाते थे कि डैड, पहली बार हम प्रभु के वचन को समझ पा रहे हैं। एक बार जब उनके शाम के वचन पढ़ने, पढ़कर बच्चों को सुनाने का समय आया, तब उनके चर्च के पास्टर वहाँ आए। तो उन्होंने कहा कि आइए बैठिए, मैं जरा बच्चों को पढ़ के सुनाऊं, उसके बाद अपन बात करेंगे, प्रार्थना करके उनको भेज दूँ। तो आप पास्टर ने कहा ठीक है। तो केनेथ टेलर जब बच्चों के सामने वो पढ़ने लगे तो पास्टर की झक्की खुल गई। उन्होंने कहा कि वाह, मैं जिंदगी भर प्रभु के वचन का अध्ययन करता आया हूँ, लेकिन प्रभु के वचन को इतने सरल तरीके से मैंने नहीं सुना है। उन्होंने केनेथ टेलर पर दबाव डाला कि वे जितना उन्होंने किया है उसको छाप दें। उन्होंने उसको छापा और क्रमशः प्रभु के वचन के और हिस्से छापते चले गए। आज वो लिविंग बाइबल के नाम से जाना जाता है, अंग्रेजी भाषा का सबसे सरल ट्रांसलेशन। सच कहा जाए तो पैराफ्रेज है, पैराफ्रेज क्या है फिर हम देखेंगे। इवन एक गैर अंग्रेजी व्यक्ति उसको बड़े आराम से पढ़कर समझ सकता है। यदि वो ये सोचता कि मेरे पास समय नहीं है, कभी समय नहीं मिलता, लेकिन उसने सोचा कि मुझे जो समय यात्रा करते समय मिलता है मैं उसको उपयोग करके देखूँ तो, और उसने जो देखा वो उसके, उसके बच्चों के और दुनिया भर के करोड़ों लोगों के जीवन में अनुग्रह का कारण बन गया। इसलिए मुझे समय मिलेगा, थोड़ा सा मिल सकता है, लेकिन उसमें क्वालिटी है या नहीं मैं नहीं समझ पा रहा। इस तरह से यदि कोई सोच रहा है तो मैं उसको याद दिलाना चाहता हूँ, क्वालिटी पैदा की जाती है, अपने आप नहीं आता है। जो समय प्रभु ने आपको दिया है उसका उपयोग करना शुरू कीजिए, क्वालिटी अपने आप आ जाएगी। प्रभु का वचन जब आप समझने लगेंगे तब आप, आपके जीवन में प्रोग्रेस होगा, दूसरों के लिए भी अनुग्रह का कारण बन सकेंगे। इन बातों को समझने के लिए और इनके द्वारा अनुग्रह पाने के लिए और जीवन में एक नई आदत प्रभु के वचन के अध्ययन की, स्वयं अध्ययन की आदत डालने के लिए प्रभु आप सबकी मदद करे। प्रभु के नाम की महिमा हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।